राजस्थान के जन्पत बूंदी के लाखेरी में मंगलवार को गरमपुरा निवासी सानू सूटर और्फ जाबेद अक्तर पुत्र जाहिर मुहंबत का शब अलीसेर पीर बाबा के समीप बने नाले में मिला था मृतक के हाथ पेर बंदे हुए थे इस पर मृतक के घरवालों ने ACC कमपनी प्रबंदक एवम सुरक्षा गाडों पर हत्या का आरोप लगाते हुए थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई जिस पर बूंदी अत्रिक्त पुलिस अधीच्छक के मार्ग दर्शन में लाखेरी ब्रता अधिकारी नितीसा जाखड के सुपर विजन में लाखेरी थाना अधिकारी सुरेस गूजर एवम इंद्रगड थाना अधिकारी हरीस भारती ने अनुशंधान कर सीसी टीवी फोटेस के आधार एवम बाइरल वीडियो के आधार पर चार ही दिन में कारिवाई करते हुए हत्या की गुथी को सुलजा कर एसी सी कमपणी के नौ सुरक्षा गाड़ों को गरफतार करने में सफलता हासल की है ब्रता अधिकारी नितिसा जाखड ने प्रैस नोट जारी कर बताया कि मृतक एसी सी कमपणी की चोरियां किया करता था हत्या के दिन मृतक एसी सी फैक्टरी में दीबार फांद कर गया था जिसे सुरक्षा गाड़ों ने पकड़ कर बांद दिया एवम उसके साथ मारपीट की एवम उसे अली सेर बाबा की दरगा के पीछे बने नाले में फेक दिया गहन पूस्ताच में एसी सी कमपणी के सुरक्षा गाड़ों ने जुर्म कुबूल कर लिया है एवम मुख्य नामजद अव्युक्त नरेंद फरार चल रहा है जिसे जल् अनुशुटर की थी उसके बाइस साजी दली का कहना था कि एसी सी के गारड़ों ने इसको मार कर इदर गिरा दिया है एस्पी साब के सुपरवीजन और एडिशनल साब के निकरतम सुपरवीजन में सी आई इंदर गड़ और एसेच्व लाखेरी की एक टीम गठित की गई जिनों ने दो तिन दिनों में उसंदान कर आज नतीजे पर पहुंचे है नो लोगों को गिरिफतार किया गया है गठ ना में नामजद आरोपी को लेकर क्या है नामजद आरोपी है उसकी गठित की गए लिए और उसे जल्द गिरिफतार किया जाए इस मामें क्या गठना कर वाया मतलब पहले हुआ था पर बाद में कैसे को जाए इसमें अब तक कि यह जानकारी मिली है कि जो यह सानुस रुटर था वो एससी में आए दिन चोरियां करता था तो उसी दिन चोरी के उदेशे से अंदर गुसा होगा गाड़ों ने इसको देख लिया और इसके हाथ पेर बांद कर इसको पिटाई गी और इन्हों ने अपने जो अधिकारी है वी पीसिंग उसको ले गया और बार में इन्हों ने इदर गी राते हैं देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर